Hi, I am Muniza Riaz, welcome to GlitzVisionUSA। तो आज घर में मतलब कॉन्फ्रेंस कंटिन्यू की गई, कंटेस्टेंट से भी पूछा, वाइल्ड कार्ड एंट्री से भी सवाल हुए और बहुत से लोगों को ये है कि भाई तेजरन को इतना इम्पोर्टेंट क्यों, इम्पोर्टेंस क्यों दिया गया या प्रतीक को क्यों नहीं पूछा या और दूसरों को क्यों नहीं पूछा, तो इस पे हम बात करेंगे। पहले तो Media के घर में आने का मकसद पता होना चाहिए। ये Media का आना वो वाली कॉन्फ्रेंस नहीं थी जो एंड में होती है, जो फिनाले से पहले कॉन्फ्रेंस होती है जहाँ Media आके क्वेश्चन करती है, तो वो वाली नहीं थी। ये एक्चुअली कॉन्फ्रेंस इसलिए थी कि पिछले जो सेवन वीक्स गुजरे हैं उनका सारा कुछ चट्टा जो है ना वो सबके सामने आ जाए, सारी क्लैरिटी आ जाए, सब कुछ वो वहाँ का वैनिश कर दिया जाए और आगे एक नया सफ़र शुरू हो, नया खेल शुरू किया जाए। तो इस वजह से Media को बुलाया गया, क्योंकि ये सवालात ऑडियंस की तरफ से लाए जा रहे हैं या ये सवालात जो हैं वीकेंड के वार पे उठाए भी जा रहे हैं, चीज़ें पूछे जा रही हैं, वो शायद चीज़ें उतनी सीरियस नहीं ली गई हैं जितना शायद Media आके पूछती तो होता। और अब यही देखने वाली बात होगी कि Media के क्वेश्चन करने के बाद, Media के इस तरह इनको ओपन करने के बाद जो है कंटेस्टेंट्स आगे कैसे खेलते हैं। जो इम्पोर्टेंट हैं इम्पोर्टेंट हैं, लेकिन उनको भी ये जानना ज़रूरी है कि अगर वो इम्पोर्टेंट हैं तो उन्हें गेम में कितना देना चाहिए, किस तरह से देना चाहिए, और जो वो नहीं दे रहे थे। करण से जो है पूछा गया, इनसिक्योर हैं जो, जो उन्होंने उमर से बात की कि वो बात तेजा को नहीं पता थी कि करण ने इस तरह से बात की है उमर से तेजा और विशाल की बात को लेकर, तो वो एक चीज़ तेजा के सामने लाई गई, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है ना करण को तेजा से ही पूछना चाहिए था, तेजा से ही कहना चाहिए था। जैसे तेजा बार बार आके उसको क्वेश्चन करती है, तो वो चीज़ करण की तरफ से अगर देखा जाए, अगर वो तुम्हारी फ्रेंड है, तुम उसे कुछ समझते हो, तो तुम जाके दूसरे से क्यों बात करें। तो करण का वहाँ कहीं ना कहीं क्लियर नहीं है, करण का माइंड वहाँ कहीं ना कहीं कंफ्यूज है। ये हमने पास्ट में भी देखा है कि वो शमिता से बात करता था, फिर जब राकेश आया था तो जब तेजा और उसकी बात हुई थी करण की, तो भी उसने राकेश के सामने बोला कि मैं कैसे समझाऊं, कैसे करूं एंड ऑल, और आपने ये देखा ही होगा दो वीक पहले। फिर उसके बाद जो है अब जो है ना ये वाली बात उसने उमर से की, तो कहीं ना कहीं करण क्लियर नहीं है लोगों से बात करने में, लोगों को रिएक्शन अपने देने के लिए, जो चीज़ उसको गलत लगे उस पे बात करने के लिए वो इतना स्ट्रांगली नहीं आके करता है। तो वो चीज़ की क्लैरिटी उसको मिलना ज़रूरी थी। और वो उससे कहा गया और उसने बताया कि वो उसका मीन नहीं था, वो इस वे में नहीं पूछ रहा था, वो सिर्फ जानना चाह रहा था कि मतलब उसकी सोच सही है कि गलत है। तो ठीक है, उसने वो बात अपनी क्लियर की। और विशाल और तेजा की फ्रेंडशिप पे बात हुई तो उन्होंने बोला पहले जो भी हुई बात अब तो वो फ्रेंड ही हैं और वो सब जो है क्लियर हो गया। और तेजा ने भी कहा कि वो जो है ना हंड्रेड परसेंट विशाल पर भरोसा करती हैं। तो भाई वही बात ख़त्म हो जाती। तो सारा कुछ जो है ना क्लैरिटी का था, हर एक की क्लैरिटी पे था। उनसे पूछा गया करण से भाई आप तेजा को इतना सपोर्ट क्यों करते हैं, तो उसने अच्छा जवाब दिया कि शमिता नेहा से जिस तरह से उसे समझाया था शमिता ने कि तेजा जो है वो छोटी बच्ची है, छोटी है तुमसे उम्र में, तो उसका अलग तरीका है बात करने का, तुम्हें उसे इस तरह से रिएक्शन नहीं देना होगा या किस तरह से उसके साथ ट्रीट करना होगा, ये वाली बात। तो उसने क्लियर किया अपनी बात कि इस, उस शमिता से बात करने के बाद जो है ना वो इस तरह से करना। तो ये सब क्लैरिटी मिल रही है, हर चीज़ को क्लियर किया जा रहा है। और जो है ये बात बिल्कुल करण से सही पूछी गई कि भाई तेजा छोटी है तो प्रतीक भी छोटा है, तो फिर उससे अलग क्यों और इससे अलग क्यों। और ये बात बिल्कुल बिल्कुल उसका कुछ खास करण जवाब ही नहीं दे पाए। और जो है प्रतीक ने कहा कि भाई हमें हमारी तो इनके आगे औकात ही नहीं है, क्योंकि उनको पता चल गया कि भाई हमारी तो औकात ही नहीं है इनके आगे, ना ही जो है ना हमें इनकी कोई अंडरस्टैंडिंग और कुछ चाहिए। तो प्रतीक वहाँ पे सही है, जब बात आप पे आएगी तो वो जवाब दे सकता है और क्यों नहीं दे सकता है। तो उसने अपना जवाब सही दिया, अपने अपने नाम पर उसने अप, अपनी बात रखी और वो वहाँ गलत नहीं होता है। माना उसका क्वेश्चन नहीं था पर बात तो उसके लिए ही की गई थी ना, तो वो जवाब देगा, तो उसने जवाब दिया। और जो है उमर को भी क्वेश्चन पूछा कि भाई जिस तरह से करण, जिस तरह से तेजा ने उनको वीक कहा या करण ने उन्हें गधा कहा, तो उस बात पे उमर ने बहुत अच्छा जवाब दिया। और यही एक सेंसिबल आदमी से आप जो है एक्सपेक्ट करते हैं कि वो ऐसा आंसर देगा। वो वहाँ फ्रेंडशिप तोड़ने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ क्लियर होना था, वो क्लैरिटी हो जाएगी, वो उसके दोस्त हैं और वो ऐसा कुछ नहीं करेगा कि उनका साथ छोड़ दें। हाँ, उसको बात गलत लगी है, वो उस बात को मतलब नहीं चाहेगा कि वो चीज़ आगे हो। और उसने बोला मैं ये चीज़ आगे नहीं लूँगा, मैं मेरी इतनी स्ट्रिंग भी कमज़ोर नहीं है कि इतनी जल्दी टूट जाए। तो ये ये उमर की अच्छाई और उमर की समझदारी है कि वो इस तरह से उसने सही जवाब दिया। तो यहाँ उमर ने बहुत अच्छे से मीडिया को जवाब दिया और इसकी क्लैरिटी चाहिए थी लोगों को कि भाई बाहर भी ये हो रहा था कि उसको पता नहीं है, वो यूज़ कर रहा है एंड ऑल तो वो बात बिल्कुल क्लियर है। करण ने उसके बाद कभी भी उमर के अगेंस्ट किसी से बातें नहीं की हैं। अगर वो एक चीज़ को अगर आप देखते हो तो ना उससे पहले की थी, ना उसके बाद की है। तो वहाँ एक क्लैरिटी हो गई और वो उसे वाकई अपना उमर उमर को दोस्त मानता है, वो कहता है, वो इंटेलिजेंट है, समझता है तो वो उसकी चॉइस है और वो भी उसकी चॉइस है, वो दोनों में वो अंडरस्टैंडिंग है और जो कि एक अच्छी बात है, एक अच्छे दोस्त में होनी ही चाहिए। तो उस, उसकी क्लैरिटी भी मिल गई, लोगों को भी अब मिल गई है कि अब जो है उमर और करण जो है ना वो दोस्ती हैं और वो कोई भी चीज़ ऐसी लाके टूटेगी नहीं, ना ही करण ने उसके लिए कुछ बोला। जय को बिल्कुल सही क्वेश्चन किया, क्योंकि रिएक्शन किसी ने नहीं दिया ना। जब रिएक्शन देने वाली बात थी, जब निशान ने आपको नहीं लेके गया, वहाँ जय को उसको क्वेश्चन करना चाहिए था। पर वो कह रहा है, मैंने तो भैया इनसे, इनको, इन, इनसे एक्सपेक्टेशंस नहीं थी, अब ये भी मुझसे कोई एक्सपेक्टेशन नहीं रखें। अब मैं ही एक ऐसा बंदा हूँ जिसने किसी की कोई फेवर नहीं ली है तो भाई किसी का कोई एहसान ही नहीं है तो मुझे आ, मैं मतलब अच्छा हूँ, मुझे जो है ना किसी को आ, कुछ एहसान करने की ज़रूरत ही नहीं है। अब मैं इनको दिखाऊंगा क्योंकि मैं अकेला खेल रहा हूँ। और फिर जो है ना हमने देखा कि विशाल और फिर जय की जो इतनी लड़ाई हो गई, क्योंकि फिर वो जो है ना एक दूसरे पे ही चढ़ गए। तो ये बात की और जो है क्लैरिटी दी भाई विशाल की ही बात की कि विशाल जो है वो जो है ना भरोसा तोड़ा उन्होंने। विशाल ने कहा कि मैंने कोई भरोसा नहीं तोड़ा जय का, मैंने एक प्रिंसिपल पे उसकी बात की थी जो कि उसको ग्रजेस रखना है और वो वाली बात हो गई उनकी। और शमिता ने सही बात बोली कि भाई आप अगर ऐसी हरकतें करोगे तो या तो करो नहीं, और करते हो तो फिर मतलब बोलते हो तो डरने की ज़रूरत नहीं है। तो ये एक हर किसी चीज़ की ना क्लैरिटी क्लैरिटी बातें सामने ला, लाई गई हैं, क्योंकि जब तक इन लोगों पे असर नहीं हो रहा था, जब तक सलमान आके बोल रहा है या कोई और आके बोल रहा है या ये आपस में बोल रहे हैं, ये फिर भी उन चीज़ों को सीरियस नहीं ले रहे थे। अब जो है ना, अब जो भी ये लोग करेंगे, अब इसके रिस्पॉन्सिबल ना तो मेकर्स हैं ना कोई है। अब ये अपनी ही गलतियां अगर आगे भी ये यही चीज़ कंटिन्यू रखने वाले हैं तो ये इनका ही नुकसान है। अभी ये एक चैप्टर पूरा ख़त्म हो गया, नया चैप्टर शुरू हो रहा है, नया चांस मिला है सबको। अब देखते हैं सब नया गेम कैसे खेलते हैं और क्या होता है। नेहा से बिल्कुल वैलिड क्वेश्चन पूछा प्रतीक को लेके कि भाई किसी दिन तो ये आप एंटी प्रतीक होती हैं, किसी दिन आप प्रतीक के साथ होती हैं, फिर एंटी प्रतीक, फिर प्रतीक के साथ, तो ये सारा गेम आपका चलता रहता है, आप कभी साथ हैं कभी अगेंस्ट में हैं, और हो क्या रहा है उसकी क्लैरिटी हमको समझ नहीं आ रही है। क्या आप गेम खेलने आए हो या प्रतीक के इमोशन से खेलने आए हो? तो उसकी भी बिल्कुल सही बात कही है। अभी जो जो कह दिया ना इन लोगों ने, अब देखते हैं आगे ये कैसे करने वाले हैं। अगर सेम चीज़ ले जा रहे हैं, आप इस गेम में नहीं रह सकते, क्योंकि आप गलत जा रहे हो फिर। फिर आप अपना गेम नहीं खेल रहे, आप दूसरे के लिए ही आए हो। तो ये वाली क्लैरिटी बहुत अच्छे से मिली और नेहा ने बोला है कि भाई हम सिविल खेलेंगे और हमारा दिल कनेक्टेड है, टेम्परमेंट नहीं मिलते हैं। वो इस बात को हमेशा बोलती हैं कि हमारे दिल तो जुड़े हुए हैं लेकिन दिमाग नहीं मिलता है। और अब जो है ना ये जो सारा कन्फ्यूजन है वो अब वो लोग ख़त्म करने वाले हैं। तो अब देखते हैं आगे कि क्या होता है। शमिता से बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा गया विशाल को लेके कि भाई आप जो है ना वो आपको इतना मना किया जाता है फिर भी आप उस पर ट्रस्ट करते हो और आप ये विशाल को यूज़ करने के लिए तो नहीं कर रहे हो कि आपको भी इनकी ज़रूरत है। तो शमिता ने कहा कि मैंने उनसे कह दिया है साफ कि जो है ना अब जो भी है अब मैं आगे इनका देखूंगी कि अगर आगे ये कुछ गलत करते हैं मेरे साथ तो फिर वो डेफिनेटली इनके साथ नहीं रहेंगे। और निशान निशान ने जब वो रिएक्ट किया उसका रिएक्शन यही था कि इसको तो धोखे देने पे दस चांसेस दे सकती है, मैं इसको नहीं लेकर गया वीआईपी रूम में तो ये इसको जो है बुरा लग गया। वो भाई बन के दस दफ़ा धोखा दे सकता है और मैंने एक बार नहीं ले गया, वो भी मेरा ऐसा कुछ प्लान भी नहीं था, उसके बाद भी ये मुझे गलत मानती है और उसको सही मान रही है, इसको पूरी दुनिया के बोल रही है कि विशाल धोखा दे रहा है, विशाल गलत जा रहा है, लेकिन वो फिर भी उसके साथ चल रही है। तो बिल्कुल निशान ने सही बात उठाई है। अब ये गेम भी हो सकता है या फिर वो अब ये आखिरी आखिरी मौका दे रही थी। और जो है हमारी चैनल की अनुराधा ने भी क्वेश्चन किया, तो ये हमारे लिए बड़ी बात है कि हमें उस मीडिया हाउस का में जाने, मतलब एज ए मीडिया पर्सन जाने का चांस मिला बिग बॉस के हाउस में और वहाँ हम भी कुछ क्वेश्चन कर पाए। तो अनुराधा ने निशान से पूछा कि आपने गेम पलटा जो भी उन्होंने लास्ट वीक किया और कैसे टैकल किया, तेजा जो रोई तो उस पर क्वेश्चन किया कि वो आपके वीआईपी रूम से निकालने की वजह से रोई थी, जिसने निशान ने बहुत अच्छे से बोला ओटीटी का गेम, यहाँ का गेम डिफरेंट है, अलग है। और उसने अपनी बात जो है ना अच्छे से ही बोली कि भाई मैंने अपने सर्वाइवल के लिए किया, मैं अपने खेल के लिए किया है। और तेजा के लिए भी बहुत अच्छा बोला कि बॉन्डिंग है, किचन में हमेशा हम साथ काम करते हैं, हमारी एक अलग बॉन्डिंग है और उसका रिएक्शन उस बॉन्डिंग की वजह से था, ना कि वीआईपी की। तो ये बात बिल्कुल क्लियर हुई और ये बात बिल्कुल साफ हुई, वरना लोग तो यही समझ रहे थे कि तेजा का जो रिएक्शन था ना वो वीआईपी ना बनने की वजह से था। तो ये क्लैरिटी मिली और जो कि एक अच्छा दोस्त, एक अच्छा साथी हो, जो जो एक दूसरे को समझते हैं, उनका यही आना चाहिए था। सिम्बा को बिल्कुल सही, वो तो हमेशा ही बोला जाता है आप कुछ नहीं कर रहे हैं, लेकिन उनको भी ये बात बताई गई कि भाई आपके लिए जो इतना सब कर रहे हैं, आपको बार बार बचाते हुए आ रहे हैं, तो इतने वीक में आपके आके क्या किया, आप फिर भी आराम से हो। तो सिम्बा जो है उन्होंने कहा चलो अगर मौका मिला मुझे तो करके दिखाएंगे, पर अब मौका मिला है नहीं मिला है तो आगे ही पता चलेगा। और फिर जो है तेजा से बहुत सही क्वेश्चन किया कि जब वो राजीव को वो कर रही थी तो वो कंट्रोलिंग थी, डोमिनेटिंग थी, आप करण को करते हो तो आप डोमिनेटिंग नहीं होते हो? यही सवाल ऑडियंस ने उठाया था, यही सवाल हम सबने उठाया था, तो उसको सही जाके पूछा गया कि भाई आप करें तो सही है, दूसरा करे तो गलत है। तो वो वाली बात पे भी तेजा ने अपना जवाब दिया और अच्छे से दिया, बोल्डनेस के साथ दिया, आ, मतलब। और फिर करण को लेके भी किया कि भाई करण और नेहा से बात कर रहा है तो वो अपना नहीं कर सकता है, वो बच्ची है, ये मेच्योर है, लेकिन तब भी वो बातें नहीं कर सकता है और ये बच्ची उनको बता रही होती है किससे करना है किससे नहीं करना है। और करण भी तो इस तरह से वहम बोलता है, घर तोड़ने आई है, तो बातें तो वो भी गलत करता है। अगर नेहा ने बोला उसको पपी, तो ये भी यही गलत बातें तो ये भी बोल रहे हैं ना। तो बस बात सारी ये थी कि आप करें तो सही, दूसरा करे तो गलत। और वो अपने जवाब दे रही थी, माना कि वो जवाब आ, कुछ आ, कुछ आ, सही नहीं थे, क्योंकि वो आप अपने लिए अगर बेसिक ये था, अगर अपने चीज़ को लेके क्लियरफाई मतलब क्लियर हो तो दूसरे को भी समझो, उनका भी एक रिलेशन है, तो उसमें वो चीज़ आएगी, ये समझ होनी चाहिए जो कि वहाँ नहीं दिखाई गई थी। ये भी बोला कि भाई आप खुद करती हैं, तो फिर आ, मैंने जैसे बोला सारी बात सामने आ गई। उसने बता दिया कि वो उसके लिए इम्पॉर्टेंट है, इसलिए वो उसका रिएक्शन वैसा निकल आता है। तो सही बात है, जब आपका आपको ये समझना ज़रूरी है तेजा कि आपका रिएक्शन निकल आता है, इसी तरह शमिता के भी रिएक्शंस निकलते हैं। अगर राजीव उसके लिए इम्पॉर्टेंट है, उसका अपना है, दस साल से उसका भाई है, तो ऑब्वियस रीज़न है कि उसका रिएक्शन निकलेगा, इस पर कोई सवाल उठता ही नहीं है। और फिर जो है उनसे पूछा गया भाई आपका गेम कहाँ है, कहाँ है आपका गेम? आपका गेम सिर्फ यही है कि करण के पीछे घूमे, उसके साथ जो है ना उसके साथ ही रहते हो आप, और जो है उनके ऊपर चढ़ के आप आगे जाना चाहते हो। उमर ने खैरात में आपको अंदर लेके गया, उस पर बात हुई जो कि काफ़ी इंसल्टिंग था। आई थिंक वर्ड की भी यूज़ बहुत ज़रूरी होती है, ऐसे खैरात बोलने की ज़रूरत नहीं थी। It's so insulting for Teja. और कि वो उसको पसंद करती है तो इसके लिए रिएक्शन निकलता है, ये करण के लिए उसने बोला था। और उन्होंने बोला कि उमर ने एक दोस्ती की शुरुआत की है मुझे इस तरह हेल्प करके, तो अब ये चीज़ अच्छी उमर की तरफ से हुई है। और बात करने के तरीके पे बोला कि आप इतना इस तरह से बात करती हैं, तो उसने बोला मेरा ऐसा ही तरीका है, जो है ना वो वैसे दिखना दिखता है एरोगेंट वगैरह, तो थोड़ा तेजा को वैसे भी कूल डाउन होके बात करना चाहिए, एरोगेंट दिखती है। और उसने कहा मैं ऐसा ही बोलती हूँ, वो जो है ना। और फिर इनकी रिलेशंस पे बात हुई, जो कि तेजा तो बोल दे रही है पर करण नहीं एक्सेप्ट कर रहा है, तो क्लैरिटी हुई, उसके लिए भी क्लैरिटी मिल गई होगी लोगों को कि करण अभी वहाँ कुछ ऐसा नहीं करना चाह रहा है और पसंद तो वो करता है उसको। <clears throat> और एक बात मुझे गलत लगी, क्यों करण बार बार ये बोलता है कि मेरी उम्र मेरी उम्र। अब आप इतने बुढ़े नहीं हो जो बार बार अपने आप को इतना बड़ा दिखा रहे हो और दूसरे को इतना छोटा दिखा रहे हो, तो ये दिखाने की ज़रूरत नहीं है। एंड आप सही एज है, सही है सब कुछ आपका। तो वो वाली बात मुझे गलत लगती है, वो बार बार आके उसको बच्ची और ख़ुद को ये क्या क्या नया शुरू किया। अगर शमिता ने वो एग्जाम्पल दी कि थोड़ी यंग है तो इस वजह से होता है, माइंड के हिसाब से होता है, डिफरेंस हो जाते हैं ओपिनियन में कि थोड़ा आप थोड़े बड़े होते हैं तो ज़्यादा मेच्योर हो जाते हैं, बट आप उसको यही लेके नहीं बैठ जाएं कि मैं बुढ़ा हूँ और वो बच्ची है। और जो तेजा से क्वेश्चन पूछा गया कि गर्ल कार्ड खेलती हैं, ऐसा नहीं है, वो कोई गर्ल कार्ड नहीं खेल रही थी। और तेजा ने भी सही जवाब दिया, उन्होंने बोला मुझे ऑफन हुआ है इस तरह से क्योंकि मैं वो नहीं कर रही थी। और निशान ने वो बात हम क्लियर भी की है कि कि वो एक फ्रेंडशिप का वो था उनका उनका वो बॉन्ड की बात थी। और तेजा ने कहा कि हाँ मेरा ब्लंट रिएक्शन होता है, वुमेन कार्ड नहीं प्ले कर रही थी या गर्ल कार्ड नहीं प्ले कर रही थी। और लास्ट क्वेश्चन जो मीडिया ने इन लोगों से पूछा वो था वीआईपी जोन ख़त्म होने पर जो नेहा और जय खुश हुए थे और जिसका उन लोगों ने बहुत अच्छे से बात की। वाकई इनके दिमाग जो है ना पहुंच गए थे, क्योंकि एक तो पहले फराह खान इनको दो फर्स्ट और सेकंड पे रख के गई, फिर बाद में यही बनते हैं जाके वीआईपी। तो एक चीज़ आ गई थी जो कि दिख रहा था इन लोगों की बातों से, इनके एक्शन से दिख रहा था, जिस पे जय ने भी बहुत सही बात बोली कि अगर जो है ना फेम आपके सर पे चढ़ जाता है ना तो फिर आप इस इंडस्ट्री में नहीं रह पाते हो। अगर आप नहीं चढ़ाते हो फेम को तो आप लॉन्ग टाइम के लिए रह पाते हो। तो वो बात बिल्कुल सही है और फेम हज़म होना चाहिए, फेम सर पे नहीं चढ़ना चाहिए। नेहा ने भी सही बोला कि हाँ तेजा और करण को वो ही लोग चाहिए जो हम भी बोलते हैं कि जो उन लोगों की सुन रहा है, उनके अंडर रहे और वो पावर में रहे, वो उनको ले जाते हैं। जो लोग उनको जवाब देंगे या जो लोग एक्चुअली गेम खेल रहे हैं उनको उन्हें नहीं अपने साथ रखना होता है। तो ये वाली बात पे, क्योंकि उन्हें हुकूमत चाहिए, तो ये सारी बात क्लियर और उनके मुंह पे, उनके सामने, मीडिया के सामने सारा कुछ रखा गया है। तो इट्स नॉट कि भाई अंदर वालों की सोच है, ये बाहर वालों की भी सोच है। ऐसा उन लोगों को दिखाया गया कि अगर अंदर वाले तुम्हें ऐसा बोल रहे हैं तो बाहर वाले भी यही समझते हैं। तो इस वजह से बहुत अच्छा अच्छा बिग बॉस ने जो एक्शन लिया है बहुत अच्छा लिया, क्योंकि इतने वीक समझा के, सहला के, सब कुछ करके इनको यहाँ तक लाया गया है। अब इट्स टाइम टू प्ले, तो ये होना बहुत ज़रूरी थे कि वो पास सारे वीक ख़त्म करें, नया जर्नी शुरू होगा और अब देखते हैं नए जर्नी में क्या होता है। बॉटम सिक्स हमको पता चले, राजीव, विशाल, सिम्बा, जय, नेहा, उमर और जो है टॉप फाइव तो फिर समझ ही आते हैं जब बॉटम सिक्स ही हो जाते हैं तो ये।
हमने बाद में देखा कि ये सब, ये जो भी इन लोगों के साथ मतलब जो भी कॉन्फ्रेंस में हुआ उसकी बेस पे बाद में सब लड़ते, एक दूसरे से क्वेश्चन करते हुए दिखे। और आ, सही बोला जो मैंने आपको बात बता दी, निशान ने भी अपनी बात सही बोली, करण ने उमर से अपनी बात क्लियर करी और जो कि सही है। मैंने जैसे बोला he is a very sensible guy, समझदार है, उसे गेम की पस, समझ है, उसको लोगों की समझ है। तो उमर ने बहुत अच्छे से वो चीज़ को किया और good for their friendship. Shamita ने विशाल को क्वेश्चन किया वो राकेश वाली बात पे, जो कि वो पूरा हक रखती है उससे पूछने। विशाल तब भी बहुत बातें घुमा रहा था, वो प्रतीक को भी बोल रहा तुम क्यों आ रहे हो। जब ये घर में सारी बात ओपन हो रही है ना तो वो सारी बात सबकी हो जाती है। ये हर घर की कहानी है, ये हर जगह होता है। जब बात इतने बड़े सर्कल में सबके सामने खड़े हो होके की जाती है तब सारे लोग उसका पार्ट हो सकते हैं। अगर वो बात सिर्फ आपकी और आपकी बहन की है तो आप दोनों अकेले में जाके कहीं कर सकते थे। तो जब वो सबके सामने होगी तो सब जाएंगे, सब बात उठाएंगे, सब उसमें जा सकते हैं, वो ओपन है। तो वो बात पे और आ, शमिता ने सही बोला, उसके बारे में आप इतने गंदे तरीके से बात कैसे कर कर सकते हैं। कुछ तो माल वाली बात हुई थी और शमिता ने बिल्कुल बिल्कुल सही सारी बातें उसको बोली। उसने बोला आप इतने एक्सप्लेनेशन दे रहे हो हर चीज़ का, एक सॉरी बोल के कि हाँ मेरी गलती है मैं नहीं करूँगा, बढ़ सकते हो आगे। लेकिन विशाल एक्सप्लेनेशन में लगे होते हैं, अपने हर चीज़ को जस्टिफाई करने में लगे हुए होते हैं, क्यों बोला, किस लिए बोला, ये एक्सप्लेनेशन में ही सारा टाइम ख़राब होता है। ये मीनिंग था, वो मीनिंग था, वो बताने की ज़रूरत नहीं है। और जो कन्वर्सेशन की प्रतीक के बीच में आने की बात है वो जैसे उसने भी बोला, ये समझ आती है, बाहर खड़े होके लड़ाई करोगे, बाहर खड़े होके दुनिया के सामने बोलोगे तो दुनिया घुसेगी ही। और वहाँ प्रतीक को गलत बोलने की कोई ज़रूरत नहीं है, बातें सब में करनी ही नहीं चाहिए। फिर हमने देखा कि किस तरह जो है ना प्रतीक ने जो क्वेश्चन किया वो बिल्कुल सही किया, क्योंकि आपको ऐसा किसी बहन के लिए ऐसी बात बोलनी भी नहीं चाहिए थी। और जो है ना हमने देखा कि ये सब तो अपने आर्ग्यूमेंट में लगे हुए थे और शमिता कंटिन्यूसली ना फिर विशाल को इग्नोर ही कर रही थी वो। और जो है ना जय ने इसको दोगला बोल दिया। अब जब दोगला बोल दिया तो फिर उसके बाद तो भाई लड़ाई शुरू हो गई। धक्का दिया जय ने, लेकिन जय ने जब धक्का दिया, जब वो इतना क्लोज आके उससे चिपक रहा था तो उसे हटाया, तो फिर उसने बहुत ज़ोर से उसे धक्का दिया और विशाल ने। और फिर उसके बाद जो है ना लड़ाई शुरू हो गई, वो तो उसे दोगला ही बोल रहा था, विशाल और उसे इंस्टिगेट कर रहा था, आ इधर आ, और ये जो है ना औरत मर्द वाला काट खेल, ये सारी चीज़ें उसको उकसा रहा था। और ये लोगों ने पकड़ के रखा करण ने, और फिर शमिता ने ना तारा और माही का नाम लेके उसे चुप कराया। जय को कि तारा देख रही है, तारा देख रही है कि बेटी इज़ द वीकेस्ट पॉइंट ना, और वो नहीं चाहेगा कि उसकी बेटी की सामने उसकी जो है ना इमेज ख़राब हो, वो गलत दिखे। तो बहुत अच्छे शमिता ने उन्हें रोका। फिर हमने बाद में देखा कि ये मीडिया जो है ना, ये फिर डेवोलीना, रश्मि और इन लोगों से क्वेश्चन पूछे, इनके अंदर जाने का मकसद जाना और पूछा भाई किसको टारगेट करेंगी, तो उस पर उसने बोला मैं किसी को टारगेट तो करने नहीं जा रही हूँ, पर हाँ ये ज़रूर है कि सही ज़रूर करूँगी, कोई गलत होगा तो। प्रतीक के बारे में बोला कि भाई आप बाहर सपोर्ट करती हो, रश्मि किसी और को सपोर्ट करती हैं, तो आप लोगों का कॉन्फ्लिक्ट होगा, इस तरह कुछ अंदर होना। उन्होंने कहा नहीं, उसकी सोच है, उसकी सोच है, इससे हमारी दोस्ती पे नहीं। तो इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए और आंसर दिए गए। और अभिजीत जो है ना, वो पता नहीं क्वेश्चन क्या हो रहा था, उनके जवाबात काफ़ी हद तक मैच ही नहीं हो रहे थे क्वेश्चन से, और वो अपनी ही बारे में बता रहे थे पहले तो, और वो कितना दिल जीत पाएंगे उन्होंने उस पर भी कुछ नहीं बोला कि वो कितना दिल जीत पाएंगे। वो बस यही बोल पाए कि भाई मराठी एक वो थी, अब मैं एक हिंदी ऑडियंस में जा रहा हूँ, तो ये बात बोली, लेकिन कितना दिल जीत पाएंगे, क्या करेंगे, उस पर उन्होंने कोई क्लैरिटी नहीं दी। और रश्मि से भी और डेवोलीना दोनों से बोला आप लोग इतनी बार, डेवोलीना लास्ट सीज़न भी आ चुके हैं तो आप इतनी बार जा रहे हैं। रश्मि से भी बोला तो उन्होंने भाई एक चांस मिला है, देखते हैं ट्रॉफी जीत पाएंगे कि नहीं। और इस तरह की बातें इन लोगों से पूछी गई। शमिता और विशाल के रिएक्शन पे भी जो बात हुई है तो उसने बोला कि जो कि शमिता को यही बोला कि शिल्पा की बहन है और हर कोई यही बोल रहा है इसी वजह से, लेकिन ऐसा नहीं है, शमिता शेट्टी अपनी भी बहुत जगह बना रही हैं, अपनी पर्सनैलिटी दिखा रही हैं। उन्हें पहले दफ़ा जब चांस मिला तो किसी पर्सनल रीज़न से बाहर चली गई थी, तो उनको दोबारा एक चांस मिला क्योंकि वो खुद से चली गई थी, तो उनको एक चांस मिला ओटीटी में, और ओटीटी से तो लोग और भी आए हैं। तो ये मत कहना कि इनको तो जब ये आई जा रही हैं सब बहुत लोग आई जाते हैं, तो एक ओटीटी में आई पूरा एंड तक रही और फिर उसके बाद मेकर अगर उन्हें लाएँ तो ये मेकर की चॉइस है, और वो आके अपना यहाँ गेम भी उन्होंने चेंज किया और वो खेल रही हैं, तो इतना भी गलत नहीं है, वो कर रही हैं कुछ ना कुछ और दिख रही हैं। और एक शमिता शेट्टी अलग दिख रही हैं कि वो सिर्फ शिल्पा शेट्टी की बहन नहीं है, शिल्पा शेट्टी एक अलग ही पर्सनैलिटी है और शमिता ये पर्सनैलिटी, और इस पर्सनैलिटी के साथ लोग उन्हें पसंद करते हैं। तो ये बात सही है और फिर विशाल के लिए भी बोला गया कि क्योंकि वो शमिता को यूज़ कर रहे हैं, इस तरह की बात है तो उस पर उनको क्वेश्चन करेंगी जो कि मीडिया ने ऑलरेडी रोस्ट कर लिया। अब आगे सेम बात करने की ज़रूरत वैसे नहीं है, लेकिन ये तो अंदर जाके ही पता चलेगा। बिग बॉस ने जो है ना, ये अभिजीत को एक तड़के के तरह लाया है, इस तरह की बात रश्मि ने की। और जैसे मैंने बोला, अभिजीत बहुत क्लियर आंसर्स नहीं दे रहे थे, उनके काफ़ी ऐसे आंसर्स थे कि you couldn't relate with him. तो यही सारे क्वेश्चंस वगैरह हुए हैं। अब अलायंस बनाएँगे, नहीं बनाएँगे, ये सब सबने बोला डिपेंड करता है, रश्मि ने भी, देव, देवलीना ने भी, और ये जो है अभिजीत जो हैं वो अपना ही संस्कार सिखाने जा रहे हैं, उन्हें संस्कार ही सिखाने हैं। और ये गेम जो है ना, ये आ, मीडिया पर्सन ने बहुत अच्छे बोला कि ये कोई स्कूल नहीं है, कोई ऐसे नहीं कि आप सबको सिखाएँगे। आ, तो ये बात, उनकी बात एक सही है कि भाई बात का जवाब बात से दो, हाथ से ना दो। और वो किसी की सुन नहीं सकते हैं, उन्होंने बोला है। और रिपोर्टर को ही बोल रहे हैं कि हमसे ऐसे क्वेश्चन घुमा के करते हैं कि हमारी वजह से ना स्टार बनते हैं। उसने कहा शुक्रिया आपने मुझे स्टार बना दिया, और कहा कि सलमान कुछ सिखाएंगे तो सीखेंगे। प्रोमो हमने देखा कि फिर वो क्वेश्चन चल रहे हैं कि राखी सावंत बन पाओगे क्या इस तरह से, और बॉटम सिक्स को आ, से कोई एक बाहर होगा, इस तरह का टास्क आने वाला है। और तेजा जो है ना अपना भेजा लगा रही थी, कह रही है विशाल को ही निकालेगी शमिता। तो इस तरह प्रोमो में दिखा है। अब ये कल क्या होगा ये तो कल ही पता चलेगा। एपिसोड की बेस पे बात कर रही हूँ, मगर आज का एपिसोड बहुत अच्छा था, बहुत आई ओपनर था। पीछे का सारा कुछ अब ख़त्म हो गया है, अब आगे का सफ़र कैसे चलने वाला है, क्या होगा घर के अंदर, ये हम देखेंगे। आपको कितनी अच्छी लगी एपिसोड, आप कितनी मेरी बात समझ पाए हैं, आप क्या कहना चाहिए चाहते हैं कि मैं कहाँ सही थी, कहाँ गलत थी, मीडिया कहाँ गलत थी, कहाँ सही थी, तो अपना प्लीज़ कमेंट्स बॉक्स में बताइए अपने आ, अपना जो है ना, आप भी प्लीज़ अपना फीडबैक दें। आप करण कुंद्रा बन के अपना रिएक्शन दबा के नहीं रखें, आप जितना बोलेंगे आगे आपकी ही बात जाएगी और आपको ही सुना जाएगा। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए और देखते रहिए Bigg Boss live feed on Voot Select and episode every day on Color TV, and keep watching GlitzVisionUSA for more updates, reviews and news, and don't forget to subscribe our channel.
Hi, this is Arjun Bijlani.
And this is Alisha Panwar, and you're watching us on
GlitzVision.
USA.
Finally, you said it.
<laughs>